रीवा में कार और बस की भिड़ंत के बाद बस चालक सहित सवारी के साथ हुई जमकर मारपीट, पुलिस को देखकर भागे कार सवार। चित्रकूट से दीप जलाकर सीधी जा रही थी बस, सिविल लाइन थाने के सामने देर रात हुई घटना। इस वक्त आप देख रहे हैं बुलेट रिपोर्टर, खबर मध्य प्रदेश के रीवा से है। रीवा के सिविल लाइन थाने के समीप बीती रात बस और कार की टक्कर हो गई। दुर्घटना के बाद कार सवार युवकों ने बस चालक सहित सवारी के साथ जमकर मारपीट की। जानकारी होने पर जब पुलिस मौके में पहुँची तो कार सवार युवक वहाँ से फरार हो गए। बस में सवार यात्रियों का कहना है कि कार क्रमांक एमपी सत्रह सीसी दो नौ आठ छः में सवार युवक नशे में थे और बस में आग लगाने का प्रयास भी कर रहे थे।
बस चित्रकूट से गाँव छोड़ने जा रही थी सीधी सीधी बहरी गाँव वालों को।
सीधी।
तो आए तो अचानक वो घुसा और उधर एक जाली लगी थी। ड्राइवर उतना काटा लेकिन लजा ले जाकर गाड़ी कार वाला ठोक दिया और काफ़ी पिए थे, नशे में काफ़ी थे।
कार वाले ने ठोक नशे में थे। कितने लोग थे वो लोग?
चार पाँच लोग, एक आदमी उसको माने सही था, उसको पकड़ रहा था। कहे कि हम आग लगा देंगे गाड़ी में, उतरो मादरचोद सबको पैसेंजर। जब कुछ लेडीज़ थी वो नहीं उतर रही थी, सबको झोला बैग बिस्तर फेंकने लगा, डंडा लेकर किसी पैसेंजर का डंडा था वो ऊँचा के माने एक फत्ते साकेत को भी ऊँचाया तो तो बेचारा रहा हमारे हाथ में लग गया एक डर।
आपको ही मार
इस पूरी घटना के संबंध में बस में सवार यात्रियों ने बताया कि वह सीधी जिले के बहरी गाँव के निवासी हैं और चित्रकूट में दीप जलाने गए थे। रात्रि जब वापस सीधी अपने गाँव जा रहे थे, तभी सिविल लाइन थाने के सामने विपरीत दिशा से आ रही तेज रफ्तार कार से टक्कर हो गई। घटना के बाद कार सवार युवकों ने चालक के साथ जमकर मारपीट की, जबकि सवारी ने बीच बचाव करने का प्रयास किया तो उनके साथ भी मारपीट की गई।
इधर जीप वाला जो है तो इधर उधर करने लगा। अब वहीं से जो है तो गाड़ी टकरा गई हुई है।
कहाँ पर?
यही जगह पर ही है।
क्या नशे में था का वो?
अब हम न जान सका सरकार।
मारपीट किससे हो रही थी?
वह ड्राइवर को मारने पीटने लगे वो जीप वाला, कार वाले हाँ।
कार वाले। ड्राइवर कहाँ आपका?
अब ड्राइवर भगा के बाबूजी।
भाग गया। अब आप लोग यहाँ बैठे हैं तो कोई आया आप लोगों को कहीं छोड़ने?
कोई नहीं आया छुड़ाने के लिए, एक आदमी चढ़ा वो जीप वाला तो कहा साले निकलो नहीं तो हम सब लोग को आग लगा दें जल जाएँगे। तब हाँ अब तो नला तो सब मची थी झोरा झंडी सब साहब बाहर लतियावे लगा यह बताइला अपना से।
बस में आग लगा रहे थे।
जीप।
पहचानते हैं कौन है वो?
अब अब तो ऐसे है ही नहीं तो हम क्या बताई दी।
ये पूरी घटना सिविल लाइन थाने के ठीक सामने होने के बाद जब पुलिस मौके पर पहुँची तो कार सवार युवक कार सहित वहाँ से फरार हो गए।
कहाँ जा रहे थे आप लोग?
सब के सीधी बाहरी जाते थे सीधी जिला गए चित्रकूट।
चित्रकूट से लौट रहे थे।
चित्र चित्रकूट से लौटते थे।
सीधी से आए कहाँ से आए थे आप लोग?
सीधी चित्रकूट से आ रहे हैं सीधी जिला के हैं।
सीधी जिला के हैं।
जी।
क्या घटना क्या हुई है?
कुछ नहीं साहब इधर से मतलब कार गया मोड़ पर से और उधर से गाड़ी गई थी वो लोग पिए खाए थे और गाड़ी जो है भिड़ा दिए। और हाँ जी।
कार वाले पिए थे। तो वो कार वाले कहाँ गए?
कार वाले साहब गाड़ी के आगे लगा करके उसे ड्राइवर के मारने पीटने लगे दौड़े लगे कहे आगे लगा देंगे तो भगा गए साहब। हम उन लोग को उतार करके सब सामान सब यहाँ पर रखे हैं।
ड्राइवर भाग गए।
ड्राइवर भगा गया साहब।
आप लोग चित्रकूट काहे के लिए गए थे?
माने गहरे साहब दिया जलाने गए थे।
दिया
हालाँकि पुलिस ने जब जानकारी ली तो पता चला कि कार का टायर पंचर हो जाने के कारण कार को महाराजा होटल के पार्किंग में खड़ी करके चले गए हैं। बताया जा रहा है कि कार में पाँच लोग थे, जिसमें एक क्रिकेट का इंटरनेशनल खिलाड़ी भी शामिल था। मारपीट के बाद चालक के फरार हो जाने के कारण देर रात तक बस में सवार महिला, पुरुष एवं बच्चे सड़क पर ही बैठे रहे। इसके बाद सिविल लाइन थाना प्रभारी मौके पर पहुँचे। इसके बाद सवारियों को रोकने का इंतजाम किया गया।
क्या घटना क्या है ये?
अभी थोड़ी देर पहले बस और बोलेरो का एक्सीडेंट हुआ है। जिसमें कोई घायल नहीं है। ड्राइवर बस छोड़ के भाग गया है और बोलेरो वाले भी वहाँ से गाड़ी लेके भाग चुके हैं।
सर ये साठ सत्तर लोग हैं ये इन लोगों गाँव वाले हैं वो लोग भाग गए हैं तो इसके इनके कुछ
अभी नए ड्राइवर की व्यवस्था करके घर भिजवाने की व्यवस्था की जा रही।
सर ये कार गाड़ी में सवार जो कार सवार थे वो कहाँ है कौन थे ये पता?
नहीं, अभी आइडेंटिफाई नहीं हो पाए हैं। फ़िलहाल हमने बस को साइड करवा दिया है और सवारियों के लिए व्यवस्था करवा रहे हैं।
वो कार अभी मिल गई है कि नहीं?
नहीं।
बुलेट रिपोर्टर के लिए ब्यूरो रिपोर्ट, रीवा।
नए वीडियोस एवं ताज़ी खबरें मिलती रहें, इसके लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।